StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
सो दोस्तों, पिछला लेक्चर आपने देख लिया जहां पर चार्टर एक्ट्स को हमने स्टार्ट किया था। अपनी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए हम आज भी कुछ अन्य चार्टर एक्ट्स की बात करेंगे और अगर आपने लास्ट लेक्चर देख लिया है तो आपको क्लियरली ये समझ आ गया होगा कि अंग्रेजों की भारत में जो जड़ें मजबूत हुई वो बेसिकली तीन फेजेस में मजबूत हुई थी और इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी इनका एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट भी रहा था। 1600 से लेकर 1764 तक ईस्ट इंडिया कंपनी या ब्रिटिश प्राइमरीली ट्रेडिंग कंपनी थी या ट्रेडर्स हुआ करते थे और कमर्शियल ऑपरेशंस पर ही इनका फोकस था। 1764 के बाद से इनका पॉलिटिकल कंट्रोल लेने में काफी ज्यादा दिलचस्पी बढ़ गई। हमने कई सारी जो वॉर्स भी कवर की हैं इसी सीरीज में, चाहे वो कर्नाटिक वॉर्स हों, राइट, चाहे वो मराठा वॉर्स हों या फिर पंजाब वॉर्स, उस सभी में अंग्रेज कोशिश क्या कर रहे हैं कि भारत के ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिटिकल कंट्रोल एस्टैब्लिश कर सकें, राइट। अब यहां पर देखो, प्राइमरी तो इंडिया के अंदर जो डायरेक्ट कंट्रोल है वो किसका है, ईस्ट इंडिया कंपनी का। और ये सारी डेवलपमेंट्स जो चल रही हैं भारत में, इसकी गूंज ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी चली, जहां पर बहुत से लोगों ने अपना कंसर्न जताया कि एक प्राइवेट कंपनी इतनी ज्यादा स्ट्रांग, इतनी पावरफुल कैसे हो सकती है। एंड कॉन्सिक्वेंटली इस बात को जरूरी समझा गया कि इनकी लगामें खींचने की जरूरत है। British Parliament and basically British government should have certain form of control over British East India Company so that it can be regulated. Consequently Regulating Act of 1773 से कहानी स्टार्ट हो जाती है और सबसिक्वेंट एक्ट से ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर्स धीरे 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 करके कम होती हैं। ठीक है, तो 1764 से लेकर जो 1857 में अंग्रेजों का पॉलिटिकल कंट्रोल ज्यादा बढ़ रहा है, तो उसमें देखो ईस्ट इंडिया कंपनी सिर्फ औजार है, ठीक है, उसका सिर्फ नाम इंडिया में है, लेकिन एक्चुअली उसके ऊपर कंट्रोल भी अंग्रेजों का इन लंदन, वहां से कंट्रोल किया जा रहा है। एंड 1858 के बाद जैसा हम जानते हैं कि क्रांति हुई थी और डायरेक्ट क्राउन रूल एस्टैब्लिश हो जाता है। तो आज के सेशन में हम इस डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे और आ, इस चीज को हम समझेंगे कि किस प्रकार से एटीन हंड्रेड्स की शुरुआत के बाद अंग्रेजों ने टेरिटरी की रैपिड एक्सपेंशन की। आप सभी जानते हैं कि 1798 के बाद जब सब्सिडरी अलायंस सिस्टम को स्टार्ट किया गया, उसके जरिए इनडायरेक्ट कंट्रोल करना शुरू कर दिया था अंग्रेजों ने बहुत सारी इंडियन टेरिटरी को। ठीक है, उसके बाद ग्रेजुअली टेरिटरी इतनी वास्ट हो गई कि अब ब्रिटिश पार्लियामेंट में the demand to reduce the commercial operations of East India Company and enhance the political control of British government over East India Company, इसको बढ़ावा दिया जाए, ये काफी ज्यादा डिमांड वहां पर स्टार्ट हो गई थी। तो उसी को आज हम डिस्कस करेंगे। और कल के लेक्चर में हमने basically Regulating Act of 1773, Pitt's India Act of 1784, Act of 1776 और चार्टर एक्ट ऑफ 1793 इनको कवर कर लिया था। इतना ही नहीं, हमने पूरा डिटेल में समझा था कि वो कौन से फैक्टर्स थे जिनके बैकग्राउंड में ये पर्टिकुलर एक्ट्स आए, इनकी कौन सी सेलिएंट प्रोविजंस थी और इसकी सिग्निफिकेंस या लिमिटेशन क्या थी। क्योंकि जब हमने लिमिटेशन को समझा था, यही लिमिटेशन अगले एक्ट के फैक्टर के रूप में बन जाती है, जिसकी वजह से हमने एक बड़े ही लॉजिकल सीक्वेंस में सभी एक्ट्स को कवर किया था और हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट को भी साइंटिफिकली हम आगे बढ़ते रहे थे। तो इसी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए आज हम क्या देखेंगे, हम चार्टर एक्ट ऑफ 1813 को देखेंगे, एक्ट ऑफ 1833 को देखेंगे एंड चार्टर एक्ट ऑफ 1853 का एनालिसिस करेंगे। एंड अगेन हमारी अप्रोच यही रहेगी कि basically we will understand the factors या सिचुएशन जो इंग्लैंड और इंडिया में थी, जिसकी बैकग्राउंड में ये एक्ट्स आए, मेन प्रोविजंस क्या थी, इससे क्या इंपैक्ट पड़ा इंडिया के ऊपर, ठीक है, पर्टिकुलरली इंडिया के ऊपर, क्योंकि हम modern indian history कर रहे हैं। तो without wasting any time let us start with the session. और सेशन को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे साथ टेलीग्राम चैनल पर कनेक्ट नहीं कर रखा तो अभी कर लीजिए। सी एस लाइव ग्रुप आपको टेलीग्राम पर सर्च करना है और इस चैनल के ऊपर मैं इन पर्टिकुलर सीरीज का, मतलब बेसिकली जो भी मैं यूट्यूब पे सेशंस लेता हूं उसके आपको पीडीएफ्स वहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। If you want the PDFs of these sessions which is actually very important for you, तो you can get them at this particular Telegram channel. इसी के साथ इंस्टाग्राम पर भी मेरे साथ जरूर कनेक्टेड रहिए, टाइम टू टाइम वहां पर भी मैं लाइव सेशंस और इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपके साथ देता हूं। बहुत से लोगों को जहां पर काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है तो I provide certain guidance as well for your exam, तो do connect with me on Instagram as well. ये क्यूआर कोड्स को आप स्कैन करेंगे तो मेरे साथ आप कनेक्ट हो सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक और चीज दोस्तों आपको बताना चाहता हूं। देखो, SAHAS Series में मेरा पूरा विश्वास है कि अभी तक जिस प्रकार से हम आगे बढ़े हैं तो इसमें आपके बहुत से कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए हैं। तो ऐसे में देखो, अगर एनसीईआरटी आपने नहीं भी पढ़ी तो कोई बहुत ड्रास्टिक आपके मन में ना ये भय नहीं होना चाहिए कि एनसीईआरटी छूट गई। SAHAS Series में भी अगर आप मेरे साथ modern history को कंप्लीट कर लेंगे तो एनसीईआरटी में दी गई बहुत सी चीजें यहीं पर कवर हो जाएगी। बट फिर भी अगर आपको लगता है कि आप सेपरेटली भी एनसीईआरटी को कवर करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, लेकिन उसमें अपनी टाइम एफिशिएंसी का ध्यान रखते हुए आपका लिमिटेड टाइम ही एनसीईआरटी जैसी बुक को कवर करने में लगना चाहिए। ये स्कूल की बुक्स हैं दोस्तों, आप सभी ग्रेजुएट्स हैं और ऐसे में अगर इतने बड़े एग्जाम को प्रिपेयर करना है, सिलेबस ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, तो एनसीईआरटी जैसी बुक्स को कई बार स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा टाइम लगा लेते हैं। आपकी इस चीज़ में हेल्प करने के लिए, आपके टाइम को ऑप्टिमाइज करने के लिए StudyIQ ने रीवैम्प्ड एनसीईआरटी कोर्स को स्टार्ट किया है, जहां पर एक टाइम बाउंड तरीके से डेप्थ में जाकर हम एनसीईआरटी को कवर करेंगे, एनसीईआरटी के एक लेवल आगे बढ़ेंगे, जिससे कि आप UPSC की भी जब अपनी एक्चुअल तैयारी शुरू करेंगे तो चीजें मुश्किल नहीं लगेगी, आउट ऑफ प्लेस आप फील नहीं करेंगे। क्लास के पीडीएफ्स, क्रक्स और इसी के साथ साथ हमारी बुक्स आपको मिलेंगी। इस पर्टिकुलर कोर्स में आपको फाइव सेट मिलेगा, पांच सेट मिलेगा बुक्स का, जिसमें polity, history, geography, science and technology और इकोनॉमी की क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटीज की समरीज आपके पास होंगी। एक बार इन बुक्स को पढ़ लिया, ठीक है, ये जो पांच बुक्स हैं इनको अगर पढ़ लिया तो एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं फिर होगी, ठीक है। अगला अलग, मतलब छठी से लेकर बारहवीं तक इतनी सारी एनसीईआरटीज हैं तो गुम होने वाली बात हो जाती है।
सारा का सारा जब क्रक्स उसका आपको इन बुक्स में मिल जाएगा तो basically you it will suffice the purpose, ठीक है। और एग्जाम ओरिएंटेशन में हमने इसकी समरी बनाई है तो उस लिहाज से फायदा होगा। सो सी एस लाइव इस कोड का इस्तेमाल करके you can enrol in NCERT and classes इसकी बहुत जल्द स्टार्ट हो रही हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। So use the code C S live and see you soon in NCERT classes. Having said that, अब आगे बढ़ते हैं, कहानी को बढ़ाते हैं फटाफट एंड uh, शुरुआत करते हैं चार्टर एक्ट ऑफ 1813 से। देखो दोस्तों, चार्टर एक्ट ऑफ 1813 जो आया था, इसके पीछे की बैकग्राउंड कुछ ऐसी थी कि देखो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इंग्लैंड से बेसिकली मानते स्टार्ट हुई थी। वहां पर प्राइमरीली 1769 में, 1769 के करीब जब जेम्स वॉट का स्टीम इंजन ये इन्वेंट हो गया था, तो स्टीम पावर के बेसिस पर फैक्ट्री सिस्टम डेवलप होना शुरू हो गया था, राइट। और इसकी वजह से जब ये डेवलपमेंट हुई तो इंग्लैंड में मर्चेंट्स की एक न्यू क्लास फॉर्म हो गई। अब 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी ट्रेड कर रही थी और पर्टिकुलरली स्पाइस ट्रेड में ये इंटरेस्टेड थी, और इंडिया में आकर इन्होंने ग्रेजुअली पॉलिटिकल पावर ग्रैब कर ली, उस पॉलिटिकल पावर का मिसयूज भी किया और इनके पास क्राउन द्वारा एक मोनोपोली भी दे रखी थी, ठीक है। क्राउन के द्वारा जो इनको मोनोपोली मिली थी उसका भी मिसयूज हो रहा था। अब इंग्लैंड में बैठे मर्चेंट्स को ऐसा लग रहा था कि ये डिस्क्रिमिनेशन है, हम भी डेवलप कर रहे हैं, हम भी ग्रो कर रहे हैं, तो इंडिया के साथ हम भी ट्रेड कर सकते हैं और इस ट्रेड का फायदा हमें भी मिल सकता है, ये मोनोपोली नहीं होनी चाहिए। इसी के साथ साथ यूरोप में नेपोलियन का राइज चल रहा था, नेपोलियन का पलड़ा अंग्रेजों के ऊपर भारी था। नेपोलियन से ही डर कर इन्होंने इंडिया या इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सब्सिडरी लैंड सिस्टम को भी शुरू किया था। तो नेपोलियन ने क्या किया, कॉन्टिनेंटल सिस्टम को एस्टैब्लिश किया इन यूरोप। कॉन्टिनेंटल सिस्टम में बेसिकली क्या था कि जितने यूरोपियन कंट्रीज पे इसका इन्फ्लुएंस था, ही restricted those countries from opening up their ports for British goods, ठीक है। ब्रिटिश ट्रेड के लिए वो पोर्ट्स को बंद कर दिया, जिसकी वजह से ये जो ब्रिटेन के मर्चेंट्स थे इनको नुकसान ज्यादा होना शुरू हो गया। इनका बहुत सा व्यापार जो अलग-अलग बंदरगाह से आया करता था, अब उसमें बाधा आनी शुरू हो गई। और एक तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी ईस्ट के साथ, ओरिएंटल गुड्स के साथ ट्रेड में बहुत ज्यादा मुनाफा लगातार कमाती जा रही है। ऐसे में इन्होंने अपनी आवाज को, मर्चेंट्स ने अपनी आवाज को और ज्यादा बुलंद किया और कहा कि अब तो टाइम सच में आ गया है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली को हम खत्म करें। इसी के चलते एडम स्मिथ जैसे लोगों ने लेस फेयर की एक पॉलिसी बताई थी, जहां पर वो कहते थे कि अगर प्राइवेट कंपनीज को वेल एस्टैब्लिश्ड होना है और अगर इकोनॉमी को अच्छे से ग्रो करवाना है तो गवर्नमेंट को ना अपना कंट्रोल और रेगुलेशन थोड़ी सी लिमिटेड रखनी चाहिए। ऐसे में क्या होता है कि जो कंपनीज फिर आपस में कंपीट करती हैं और जब कंपटीशन होता है उसमें होता है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो जो कंपनी की पॉलिसीज अच्छी हैं, गुड्स अच्छे हैं, उनकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज अच्छी हैं, वो इमर्ज होती रहेंगी। तो सरकार को ना फालतू में किसी एक कंपनी की को या गवर्नमेंट ओन्ड कंपनीज नहीं होनी चाहिए जहां पे गवर्नमेंट का एक सपोर्ट है। ऐसे फिर वो ग्रो नहीं करेंगे, डेवलप नहीं करेंगे, अपने ऑपरेशंस को रैशनलाइज और ऑप्टिमाइज नहीं करेंगे, राइट। तो ये फिलॉसफी काफी ज्यादा पॉपुलर हो गई थी और इसकी काफी गूंज चल रही थी ब्रिटेन में, लंदन में। इन सभी फैक्टर्स के चलते कहा गया कि अब हमें एक नया रिफॉर्म करना चाहिए जहां पर ईस्ट इंडिया कंपनी की एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ और लगामें कसी जाए, ठीक है। अलॉन्ग विद दिस जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर था जिसके बैकड्रॉप में 1813 का ये चार्टर एक्ट आया, वो था कि टेरिटरी जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने कंट्रोल करके रखी थी भारत में वो बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी, बहुत बड़ी टेरिटरी वो हो गई थी। सो कॉन्सिक्वेंटली ऐसा माने जाने लग पड़ा, ठीक है, और ये जो मर्चेंट्स हैं इनका भी कहना था कि ईस्ट इंडिया कंपनी को कमर्शियल ऑपरेशंस की जगह, ठीक है, कमर्शियल ऑपरेशंस में कुछ ज्यादा ही वो फैल रखे हैं, राइट, एंड uh, इनकी टेरिटरी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, तो इनके कमर्शियल ऑपरेशंस और पॉलिटिकल ऑपरेशंस इनको सेपरेट करने की जरूरत है, ठीक है। दोनों को एक ही कंपनी या कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर एक ही कंपनी में आप दे के रखोगे तो वो घातक साबित हो सकता है। तो इसी बैकड्रॉप में 1813 का ये पर्टिकुलर चार्टर एक्ट आता है, क्योंकि इस टाइम पर जो डिमांड है to end the company's privilege, यानी कि उसकी मोनोपोली को खत्म करने की बात बहुत ज्यादा बुलंद हो जाती है, बहुत ज्यादा लाउड हो जाती है। सो 1813 का चार्टर एक्ट आता है और इस एक्ट में जो मेन प्रोविजंस होती हैं वो क्या है कि जो ब्रिटेन में एक हवा बन गई थी कि कंपनी की मोनोपोली को खत्म किया जाए, वो एक्सेप्ट कर दी गई। लेकिन कंपनी भी चालाक थी। कंपनी ने क्या किया, कंपनी के भी कुछ एजेंट्स या आ, कुछ ऐसे लोग जिनसे जिन, जिनको कंपनी के ट्रेड से बेनिफिट हो रहा था वो भी पार्लियामेंट में मौजूद थे। तो वहां पर इनकी मोनोपोली देखो ज्यादातर चीजों से तो खत्म कर दी गई, लेकिन चाइना के साथ जो इनका ट्रेड था और जो चाय का व्यापार ये करते थे, इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी को मोनोपोली दे के रखी गई। इसके पीछे कारण ये था कि वहां पर ना माहौल बना दिया गया, ठीक है, कि अगर टी ट्रेड और चाइना के साथ ट्रेड जिसकी वॉल्यूम बहुत ज्यादा थी, अगर इस पे कोई इंपैक्ट पड़ता है तो ये ओवरऑल ब्रिटिश इकोनॉमी को नेगेटिव इंपैक्ट करेगा, ठीक है। तो यहां पर ना एक तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी के इंटरेस्ट और मर्चेंट्स के इंटरेस्ट को बैलेंस करने की कोशिश की गई कि मर्चेंट्स ने कहा था कि भारत के साथ हमें व्यापार करने दिया जाए, तो उनको कहा कि हाँ आप कर लो, मसालों का करना चाहते हो, ठीक है, टेक्सटाइल्स का करना चाहते हो, you go ahead and do the trade, ठीक है। अच्छे टेक्सटाइल्स अगर आप आ, उनका आदान प्रदान कर सकते हो तो डेफिनेटली आपको प्रेफरेंस दी जाएगी, ठीक है, वो बात उनकी मान ली गई। लेकिन एट द सेम टाइम अगर ईस्ट इंडिया कंपनी जो इतनी देर से यहाँ पर ट्रेड कर रही है, ईस्ट के साथ इसका ट्रेड चल रहा है, वहां पर हर चीज से ही इनको पीछे कर देंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, ऊपर से इनके भी तो एजेंट्स बैठे हुए हैं पार्लियामेंट में। तो वहां पर कहा गया कि टी ट्रेड और चाइना का ट्रेड, ठीक है, इससे बहुत मुनाफा होता है, ईस्ट इंडिया कंपनी प्रॉफिट्स में जाती है और वो डिविडेंड भी फिर शेयर करती है ब्रिटिश सरकार के साथ। तो इन दो कमोडिटीज में इनको ट्रेड करने दिया जाए। तो ओवरऑल मोनोपोली तो खत्म हो गई, लेकिन यहाँ पर इनको ट्रेड अलाउ करके रखा गया फॉर द टाइम बीइंग, ठीक है। ये भी एक पॉइंट पे चला जाएगा, लेकिन अभी के लिए यहाँ पर बरकरार था। इसी के साथ साथ क्योंकि इनकी टेरिटरी बहुत ज्यादा हो गई थी, तो ये लाजमी समझा गया कि ये इनको क्लियरली मैसेज दे दिया जाए कि ये टेरिटरी आपके पापा की नहीं है, ये क्राउन की टेरिटरी है, जिस क्राउन के बिहाफ पे आप इस टेरिटरी को मैनेज कर रहे हो इंडिया में, ठीक है। So you are the agents of the crown as far as the governance of these territories is concern. और ये एक पोटेंशियल एमसीक्यू बनता है, ठीक है, एमसीक्यू की एक पोटेंशियल स्टेटमेंट बनती है, क्योंकि यहां पर for the very first time, for the very first time British territories की कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन को डिफाइन किया गया था, ठीक है, कि जो टेरिटरी अंग्रेजों ने, ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंडिया में एक्वायर करके रखी थी, उसकी पोजीशन को एक्सप्लिसिटली मेंशन किया गया कि ये टेरिटरी जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की नहीं है, क्राउन के बिहाफ पर ईस्ट इंडिया कंपनी वहां पर उसे मैनेज कर रही है। ये चीज को क्लैरिफाई कर दिया गया, ठीक है। This was another, this was second provision and most important provision. इसके बाद यहां पर एक्लेस्टिकल सेटलमेंट्स को शुरुआत हो गई, ठीक है, एक्लेसियास्टिकल सेटलमेंट्स यहां पर इसकी शुरुआत हो गई थी। ये अब होता क्या है, बेसिकली एक्लियास्टिकल जो है this relates with church, right. तो यहां पर इस एक्ट में मिशनरीज को अलाउ किया गया था कि वो इंडिया में जा सकते हैं, वहां पर सेटल हो सकते हैं, एक लाइसेंस के लाइसेंस लेके वहां पर सेटलमेंट्स की जा सकती हैं, ठीक है। एंड वहां पर they can preach their religion, ठीक है, क्रिश्चियनिटी को प्रमोट कर सकते हैं, राइट। तो पुर्तगालियों में और यहाँ पर इनमें यही डिफरेंस बेसिकली आ जाता है कि पोर्चुगल तो क्रिश्चियनिटी का झंडा लेकर ही ट्रेड करने गए थे, जो कि उनके लिए घातक साबित हुआ। वहां पर हमने इसको डिटेल में कर रखा है, तो इस सीरीज के पिछले लेक्चर्स को अगर देखोगे तो modern indian history की पूरी क्लैरिटी आपको अच्छे से मिलेगी, राइट। तो यहां पर पुर्तगालियों के साथ तो वो प्रॉब्लम थी, लेकिन अंग्रेजों ने अपना प्राइमरी फोकस ट्रेड के ऊपर ही रखा। जब वो ट्रेड से आगे बढ़कर पॉलिटिकल कंट्रोल आ रहा है, तब उनको लगा कि चलो पॉलिटिकल कंट्रोल हो गया, अब सोशल कंट्रोल को एनहांस करने के लिए हम यहाँ पर कन्वर्जन शुरू करते हैं, क्रिश्चियनिटी प्रमोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फिर मिशनरीज को अलाउ करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो वो ये सेटल हो सकते हैं, एक लाइसेंस लेना पड़ता था इन्हें, and they could settle there and propagate their Christianity and other activities, right. तो यहाँ से इक्लेस्टिकल सेटलमेंट्स जो है ये स्टार्ट हो गई। इसी के साथ साथ साइंस और लिटरेचर को भी प्रमोट किया गया। अब अंग्रेजों की प्रेजेंस इतनी स्ट्रांग हो गई है और इतनी वास्ट टेरिटरी इनके कदमों में है कि बेसिकली उसको एडमिनिस्टर करने के लिए इन्हें लोकल्स का भी सपोर्ट चाहिए, इंडियंस का सपोर्ट चाहिए। So basically they wanted to create एक ऐसी क्लास ऑफ इंडियंस ठीक है, एक भारतीय समाज का एक ऐसा तबका वो अपने साथ लेना चाहते थे जिसको वो एजुकेट कर सकें और उस एजुकेशन, उस एजुकेटेड क्लास जो है वो हेल्प करे उनको टू गवर्न इंडिया। ठीक है, क्योंकि अकेले ये कल ना इनको कल्चर पता है यहाँ का, ना भाषा पता है, कैसे करेंगे। ठीक है, तो एक मिडिल क्लास, ठीक है, एक एजुकेटेड इंडियन क्लास है, वो इनकी सहायता करेगी to govern India, right. So इस काम के लिए एनुअली डिसाइड किया गया कि एक लाख रुपए दिया जाएगा for the promotion of science and literature among Indian subjects, and एक ऐसी क्लास बन जाएगी जो इंडियन इन स्किन होगी, ब्राउन इन कलर होगी, लेकिन English in taste and culture होगी, तो उससे हम भारत को बेटर गवर्न कर पाएंगे। ठीक है, तो ये मेन प्रोविजन सी 1813 के एक्ट की। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, ये आपके सामने सवाल है, I hope ये आपको क्लियरली नजर आ रहा है। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके भी इसे सॉल्व कर सकते हैं। एंड बेसिकली दोस्तों इस तरह के क्वेश्चंस ना आजकल थोड़े कम हो गए हैं। मैथ्स टाइप के क्वेश्चंस में पहले ऐसे क्वेश्चंस भी आया करते थे कि जहां पे आपको ऐसे ऐसे करके मैच करना है, ठीक है, और ऑप्शंस दे रखी होती थी। फिर क्वेश्चन आया कि पूछना है कि which of the pairs is correctly matched, one and two, two and three, one and three, one two three, right. उसके बाद अब आ गया है कि कौन से पेयर करेक्टली, कितने पेयर्स करेक्टली मैच्ड हैं, सिर्फ एक पेयर करेक्ट है, दो करेक्ट हैं, तीन करेक्ट है, so on and so forth. तो उस हिसाब से अपने आप को अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए कि कौन सा पेयर किस चीज के साथ डील करता है। ये सवाल 2002 में आया था, let us try to solve it. यहां पर पहला आपको चार्टर एक्ट ऑफ 1813 दे रखा है और आपने आइडेंटिफाई करना है कि किसके साथ ये डील करेगा। फर्स्ट कह रहे हैं set up a board of control in Britain, setting up a board of control in Britain to regulate East India Company. याद कीजिए लास्ट लेक्चर में हमने इसे किया था। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल ये क्या था, देखो मैंने आपको पूरा डिटेल में समझा चुका हूं। ईस्ट इंडिया कंपनी को दो चीजें इसमें पहले दो बॉडीज होती थी, court of proprietors and court of directors. Court of proprietors basically elect करते थे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को, और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ये एग्जीक्यूटिव बॉडी होती थी, ठीक है, मेन एग्जीक्यूटिव बॉडी होती थी of East India Company, right. इसके बाद इनके ऊपर कंट्रोल करने के लिए और इनके फंक्शंस को सेपरेट करने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल को बनाया गया। तो politic, political functions and commercial functions की सेपरेशन हुई। तो पॉलिटिकल फंक्शंस को कंट्रोल करने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना था और ये बना था पिट्स इंडिया एक्ट के तहत, ठीक है। सो डी वन बन जाएगा, ठीक है, डी को वन के साथ हम मैच कर सकते हैं। सेकंड कह रहे company trade monopoly in India was ended. Company का जो ट्रेड मोनोपोली इन इंडिया है उसको एंड कर दिया गया, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? अब based on the options given here, ठीक है, based on the options given here ये ए मैच होगा, no doubt. Tea trade and trade with China, इसमें मोनोपोली एंड नहीं हुई थी, लेकिन जिस एक्ट ने इस मोनोपोली को एंड किया था वो तो यहाँ पे दे नहीं रखा है ना। जब वो नहीं दे रखा तो बेस्ट ऑप्शन क्या है, A can be matched with two.
थर्ड है the power to govern was transferred from East India Company to British Crown. ये हम सब जानते हैं, ये 1857 के बाद हुआ था। सो सी को थ्री के साथ मैच किया जा सकता है। एंड फोर्थ कह रहे हैं कि companies directors were asked to present to British government all the correspondence and documents pertaining to the administration of the company. ये हम जानते हैं कब हुआ था, ये 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में हुआ था, जिसको हम लास्ट लेक्चर में कवर कर चुके हैं। तो आप देख सकते हो कि इसकी भी सिग्निफिकेंस है क्योंकि 1773 के इस रेगुलेटिंग एक्ट से पहली बार ब्रिटिश पार्लियामेंट का ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर कंट्रोल आया था। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा इसका? Option A becomes the correct answer. I hope this thing is clear. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन कह रहे हैं कि with reference to constitutional developments under colonial rule in India, consider the following statements regarding Charter Act of 1813। 1813 के चार्टर एक्ट के कॉन्टेक्स्ट में तीन स्टेटमेंट्स दी हैं, आपको करेक्ट ढूंढनी है। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि it ended British monopoly of trade with India except tea trade and trade with China. Comments में मुझे बताओ क्या ये ऑप्शन करेक्ट है, and get ready for a shock. ठीक है, एक शॉक के लिए तैयार हो जाओ। बताइए फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू है? आप में से बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये ट्रू है। चलो इसको होल्ड पे रखते हैं जरा। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है कि it explicitly declared the sovereignty of crown over territories acquired by company for the first time. This is true. ये जो मैंने बताया ना कि कॉन्स्टिट्यूशन पोजीशन को डिक्लेयर किया गया फॉर द फर्स्ट टाइम, यही चीज है। क्राउन का कंट्रोल है टेरिटरीज के ऊपर, ईस्ट इंडिया कंपनी क्राउन के बिहाफ पर वहां पर है। ठीक है, तो ये ट्रू है। थर्ड कह रहे हैं declaration of principle of state responsibility for education was most significant pronouncement under this act. ये भी ट्रू है। जो एक लाख रुपए देने की बात की गई थी ये भी इसी एक्ट के अंदर बताया गया था। अब फर्स्ट स्टेटमेंट को देखो, ये कह रहा है it ended British monopoly of trade with India except tea trade and trade with China. 1813 में ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली खत्म हो गई थी, ट्रेड विद चाइना और टी ट्रेड ये रखा था, ये इंटैक्ट था। लेकिन ये स्टेटमेंट क्या कह रही है, इट एंडेड ब्रिटिश मोनोपोली. पूरे ब्रिटेन की मोनोपोली थोड़ी ना तोड़ी थी, सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली को तोड़ा गया था। तो आंसर क्या बनेगा, ये गलत हो गया है। ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर क्या बनेगा, answer will become option B. ठीक है, बी करेक्ट आंसर बन जाएगा, that is two and three only, they are correct. आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों फटाफट बता दूं कि देखो ऐसे ट्विस्ट एंड टर्न्स अगर आप समझना चाहते हैं तो रादर देन आप प्रीलिम्स के टाइम पर ऐसे आते हुए सवालों को गलत करते हैं। 1813 को पढ़ के हमने एक क्वेश्चन किया था, आप में से तब भी कई लोगों के आंसर गलत हो गए। तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि चीजें बहुत ईजिली अवेलेबल हैं हर जगह। अगर इतना ही आसान होता एग्जाम तो फिर हर कोई क्लियर कर लेता, लेकिन एग्जाम की अप्रोच मैटर करती है मोर देन कि आप कितना पढ़ रहे हैं, ठीक है, किस तरीके से पढ़ रहे हैं वो ज़्यादा मैटर करता है। तो सही तरीके से सही डायरेक्शन में पढ़ने के लिए StudyIQ ने P2I बैच को स्टार्ट किया है, जहां पर आपकी फाउंडेशन से लेकर टॉप लेवल के कॉन्सेप्ट्स को प्रिपेयर किया जाता है, मेंटरशिप दी जाती है। मेंटरशिप का मतलब है कि एक डेडिकेटेड व्यक्ति आपके साथ रहेंगे, मतलब उनका कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास होगा। जब भी कोई समस्या आए पढ़ाई से related, book strategy, time table, कोई भी, उनको कॉन्टैक्ट करके कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। लाइव क्लासेस के थ्रू इंटरेक्शन तो है ही, ठीक है, माइक भी ऑन करके डाउट्स वगैरह क्लियर हो जाते हैं। On top of it weekly revision होती है, ठीक है। इसी के साथ साथ प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स इसमें इंक्लूडेड है, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज इसमें इंक्लूडेड है, मेंस की आंसर राइटिंग भी इसमें इंक्लूडेड है, जिसमें डेली एक क्वेश्चन हम देते हैं, वो तो करना ही है, वो इवैल्यूएट होगा। उसके अलावा आप जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो निश्चिंत होकर आप चेक करवा सकते हैं, फीडबैक ले सकते हैं, ठीक है। तो सारी प्रोविजंस इस पर्टिकुलर बैच में है। सी एस लाइव कोड का इस्तेमाल करने से आपको इस बैच पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, राइट। और जो ये कोर्स वेबसाइट या ऐप पर आपको 43-45,000 का मिल रहा है, वो बेसिकली कितने का मिल जाएगा, इन ओनली रुपीज 30,000, ठीक है। एंड डू चेक, जैसे अगर मान लो आपने इस कोर्स में एनरोल करना है तो एक बार आप वेबसाइट पर जा सकते हैं, वहां पर आपको UPSC लाइव बैचेस में जाना है। यहाँ पर देखो ये बैच है हमारा P2I का, P2I में जाएंगे, बाय नाउ पर क्लिक करेंगे and when you will apply the code CSLIVE, इसको अप्लाई किया तो यू कैन सी 28,000 में आपको कोर्स मिल रहा है। सो कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है that basically C S live code आपको हर सम, किसी भी समय पर जो मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा है वो प्रोवाइड करेगा। तो इस वक्त मैक्सिमम डिस्काउंट इतना चल रहा है, तो मिनिमम प्राइस 28,000 पे आप इसमें एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। फीचर्स इसके बहुत शानदार हैं and it has basically everything and anything that is needed to ace the exam in the very first attempt. शाम 6 बजे का ये बैच है, एनरोल इन इट, जल्दी आपसे क्लासेस में मिलेंगे, ठीक है। ये इसके फर्दर डिटेल्ड फीचर्स भी आपको बता देता हूँ, these are the detailed features, ठीक है। इनको पीडीएफ में आप रीड कर सकते हैं, गो थ्रू कर सकते हैं। कोई डाउट आए वो मैं यहाँ पर रिजॉल्व कर देता हूँ, ठीक है। इस पर्टिकुलर टेलीग्राम चैनल से वो रिजॉल्व हो जाएगा, राइट। इंस्टाग्राम पर भी कई लोग मैसेज करते हैं, वहां पे भी your queries can get resolve. आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे हम चार्टर एक्ट ऑफ 1833 की। चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, अब ये इंग्लैंड में और ज्यादा पैर पसार रही है, और ज्यादा स्ट्रांग हो गई है, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुई थी, वॉट्स का स्टीम इंजन बना था, इससे क्या हुआ था, फैक्ट्रीज रैपिडली इमर्ज हो गई। जब फैक्ट्रीज रैपिडली इमर्ज हुई तो टेक्सटाइल्स में इसका सबसे मेजर आउटकम देखने को मिला। टेक्सटाइल प्रोडक्शन बहुत ज्यादा एफिशिएंट बन गई इंग्लैंड के अंदर, राइट। सो लंदन या यूके या ब्रिटिश, ठीक है, Britain basically it became the manufacturer of cotton textile, ठीक है। इसके अलावा और भी कई कमोडिटीज की फैक्ट्री बन गई थी। जब फैक्ट्रीज हैं उनमें से गुड्स निकल रहे हैं, प्रोडक्ट्स निकल रहे हैं, वो प्रोडक्ट का क्या करेंगे, कलेक्ट थोड़ी ना करना है उनको, ठीक है। उनको ऐसे इकट्ठा करके नहीं रखना, उनको बेचना होता है जिससे कि प्रॉफिट आए, राइट। चीप गुड्स बनाने शुरू कर दिए इन्होंने कि पहले जहां पे एक व्यक्ति 10 गुड्स एक दिन में बना सकता था तो उसकी वैल्यू भी ज्यादा होती थी। ये फैक्ट्रीज हजारों गुड्स एक दिन में बना सकते थे और उन हजारों गुड्स को बनाने के लिए शायद दो या तीन व्यक्ति को एम्प्लॉय करना पड़ेगा, ठीक है, वो मशीन्स ऑपरेट करने के लिए। सो ऐसे में इन फैक्ट्री ओनर्स को मार्केट चाहिए, न्यू एक्सपोर्ट मार्केट चाहिए। तो बेसिकली जो हमने देखा ना कि एंड कर दी मोनोपोली ईस्ट इंडिया कंपनी की, अब चाय का व्यापार और जो चाइना के साथ ट्रेड था, यहां पर आवाज उठनी शुरू होगी कि उसको भी खत्म कर दो, ठीक है। और इसके चलते क्या होता है, लिबरलिज्म का राइज देखने को मिला इन लंदन, ठीक है। देखो सीधी सी बात है कि जब यार आपका पेट नहीं भरा हुआ, ठीक है, अभी आपके पास रिसोर्सेज ही नहीं है, गरीब व्यक्ति है, गरीब व्यक्ति ना उसको सिर्फ टेंशन होती है अपने रोटी पानी की, रोटी कपड़ा मकान का जुगाड़ हो जाए, ठीक है, उसके ऊपर उसका दिमाग रहता है, वो ज्यादा सोच नहीं पाता। लेकिन जो लोग रज्जे पुज्जे हैं, ठीक है, पूरा सेटिस्फाइड हैं, उनके पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है, तो उस केस में क्या होता है कि उनका दिमाग फिर फिलोसफी में चला जाता है। फिर उन्हें लगता है कि यार दुनिया में ना सुख सुख शांति होनी चाहिए, सरकार को ऐसे करना चाहिए, लेस फेयर होना चाहिए, और ऐसे लिबरल आइडियाज आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस पूरे प्रोसेस से ना यहां पर एक्सपोर्ट्स जो थे उन्होंने अफ्रीकन कॉलोनीज में ऑलरेडी एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया था, प्रॉफिट्स आ रहे थे, ग्रो कर रहा था इंग्लैंड। तो यहां पर ये जो फिलोसफी थी ना लिबरलिज्म की, ये बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गई। अब इस लिबरलिज्म फिलोसफी के कुछ बेसिक आइडियाज थे, वो मैं आपको बता देता हूं क्या थे, कोर प्रिंसिपल्स थे लिबरलिज्म के अंदर। सबसे पहले कहते थे कि ट्रेड फ्री होना चाहिए, ट्रेड के ऊपर गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं होनी चाहिए। तो जो ये आपने चाइना और चाय का ट्रेड इनको दे रखा है ईस्ट इंडिया कंपनी को, उससे भी इनको मुक्त कर दिया जाए, मोनोपोली उनकी हटा दी जाए। इसी के साथ साथ चार्टिज्म में ये बिलीव करते थे। This is important term for your exam. What is Chartism? Chartism का मतलब है कि हम एक ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम बनाएंगे which is more representative, which is more democratic, ठीक है, कि वो लोगों के विचारों और उनकी समस्याओं का समाधान करने के लिए बनाया गया है। तो यहां पर more democratic and representative political system का क्या मतलब है कि एडल्ट सफरेज को बढ़ाया जाए। पहले एक समय पर सिर्फ प्रॉपर्टीड मेन कुड वोट और गेट इलेक्टेड, तो इसको कहा कि यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज की हमने बातें करनी शुरू कर दी, ठीक है। रिस्पॉन्सिव होना चाहिए, जो लोगों की समस्याएं हैं उसके प्रति संवेदनशीलता दिखानी चाहिए, उसका समाधान निकालो, राइट। इसी के साथ साथ विमेन राइट्स और सफरेज की भी बात होनी स्टार्ट हो गई। Along with this utilitarianism, this became quite popular. What is it? Utilitarianism का मतलब यह है कि पब्लिक पॉलिसी की यूटिलिटी होती है। क्या यूटिलिटी होती है? It should maximise the well being and happiness of its citizen. अगर सरकार है, अगर स्टेट एग्जिस्ट करती है, वो पॉलिसीज बनाती है, वो पॉलिसीज किसी को खुश करने के लिए नहीं है, अपने किसी क्लोज फ्रेंड को, वो सबको खुश करने के लिए उसका पर्पस होना चाहिए कि maximise the wellbeing and happiness of the people, ठीक है। तो सबका ज्यादा फायदा जहां पर हो रहा है वो करना चाहिए। और इसी के साथ साथ स्लेवरी जैसी प्रैक्टिसेस को ये कंडेम करते थे, राइट। तो एंटी स्लेवरी ये भी इसमें इंक्लूडेड था। ब्रिटिश पार्लियामेंट में उस समय पर, ठीक है, 1833 के समय पर लॉर्ड मैकॉले और जेम्स मिल, ठीक है, लॉर्ड मैकॉले जो थे ये president of board of control थे, ठीक है, he was the president of board of control, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के पॉलिटिकल फंक्शंस को कंट्रोल करने के लिए बुलाया गया था। And James Mill, he was the secretary of the correspondence that used to take place between British and East India Company, ठीक है, उनको डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिखाने सारे, तो वो कॉरेस्पॉन्डेंस पूरा वो एग्जामिन करते थे ये। और ये दोनों ही लिबरल थे। इन दोनों ने चार्टर एक्ट ऑफ 1833 के ड्राफ्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई। और जाहिर सी बात है कि लिबरलिज्म के ये आइडियाज चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में हमें नजर आए, ठीक है। और यहां पर इसी फिलॉसफी के चलते इन दोनों दिग्गजों को और ब्रिटेन में, ब्रिटेन की सोसाइटी में एक जनरल ओपिनियन बन गया कि जो टेरिटोरियल एक्सपेंशन कर ली है हमने बहुत ज्यादा, ठीक है, 1833 में और एक्सपेंशन हो गई थी, आप सबको पता है, राइट। तो उसको क्लियर कट बात है कि इतनी बड़ी टेरिटरी को हम एक कंपनी के हवाले नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब इस कंपनी का ना वाइंड अप करने का प्रोसेस को इनिशिएट कर देना चाहिए, राइट। सो कॉन्सिक्वेंटली इसमें क्या हुआ कि सबसे पहला काम इन्होंने किया, पूरी तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली को खत्म कर दिया, ठीक है, मोनोपोली खत्म हो गई और इसको कह दिया कि अपने कमर्शियल बिजनेस को जितनी जल्दी हो सके वाइंड अप कर दो, ठीक है। और लाजमी सी बात है, यहाँ पर देखो पहले ये क्या थे, कमर्शियल बॉडी की तरह गए, फिर कमर्शियल पॉलिटिकल पावर्स दोनों थी, फिर धीरे धीरे पॉलिटिकल पावर्स ब्रिटेन अपने पास लेना चाहता है, मोनोपोली एंड कर दी। जब मोनोपोली एंड कर दी तो फिर ईस्ट इंडिया कंपनी का वहां होने का मतलब नहीं है। तो ग्रेजुअली 1857 रिवोल्ट जो था ना, वो तो सिर्फ एक बहाना बन गया ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए अपनी नाक बचाने का। सारा का सारा दोष एक जॉइंट स्टॉक कंपनी को दे दो, हम तो दूध के धुले हैं। लेकिन एक्चुअल में जो भी इंडिया में हो रहा था हर चीज की खबर थी इन्हें कि क्या क्या हो रहा है। कॉरेस्पॉन्डेंस ले रहे हैं यार पूरी, ब्रिटिश पार्लियामेंट के सामने सब कुछ प्रेजेंट किया जा रहा है कि क्या क्या चल रहा है, तब भी 1857 रिवोल्ट हुआ। तो यहां पर इन्होंने कहा कि कमर्शियल ऑपरेशंस को जितनी जल्दी हो सके खत्म कर दो, और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का प्रेसिडेंट, बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या करता था, पॉलिटिकल पावर्स वो ईस्ट इंडिया कंपनी की रेगुलेट करता था। तो क्योंकि अब कमर्शियल ऑपरेशन वैसे भी कम हो रहा है, पॉलिटिकल पावर बढ़ रही है, तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के प्रेसिडेंट को मिनिस्टर लेवल का एक दर्जा दे दिया और ये बन गया minister of Indian affairs as per charter act of 1833। इसी के साथ साथ इंडिया में अंग्रेजों की या ब्रिटिश की इमिग्रेशन के दरवाजे काफी ज्यादा खुल गए, ठीक है। कॉलोनाइजेशन, प्रॉपर कॉलोनाइजेशन जो कहते हैं, उसका एक गेटवे, एक डोर खुल गया इंडिया में, ठीक है। तो पहले सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी और उसके ऑफिशियल्स, ठीक है, और उन अपने साथ वो जिन लोगों को लेके आना चाहते हैं वही लोग आते थे। एक आम ब्रिटिश नागरिक अगर कहे कि मैं भारत में आके सेटल होना चाहता हूं तो काफी सारी रिस्ट्रिक्शंस हुआ करती थी। लेकिन चार्टर एक्ट ऑफ 1833 ने इन रिस्ट्रिक्शंस को टू इमिग्रेट इन इंडिया, इसको हटा दिया। अब यूरोपियंस जो हैं वो इंडिया में इमिग्रेट भी कर सकते हैं, यहाँ पर लैंड और प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हैं। तो बेसिकली कॉलोनाइजेशन, अब वो कॉलोनाइज करेंगे प्रॉपरली इंडिया को। एक बहुत बड़ा chunk of British population, European population India में आकर बस सकता है, ठीक है। इसको घर बनाने की अपनी इनकी <laughs> मंशा यहाँ पर कहीं ना कहीं नजर आ रही है। इसी के साथ साथ जब अंग्रेजों के सिटीजन्स, ठीक है, यूरोपियन सिटीजन्स यहाँ पर आएंगे, तो ऑब्वियसली बात है कि इंडियन लॉज के हिसाब से तो इनको गवर्न करना मुश्किल है, क्योंकि इंडिया में पर्सनल लॉज चलते थे रिलीजन के बेसिस पर, राइट। तो अब ये आ रहे हैं तो एक स्ट्रक्चर्ड रूल ऑफ लॉ को एस्टैब्लिश करने की जरूरत पड़ रही है, ठीक है। रूल ऑफ लॉ मतलब कुछ कानून होने चाहिए ना कि जिस कानून के तहत इंडियंस अपने इंडियन सब्जेक्ट्स को भी ये एडमिनिस्टर करेंगे और ये जो यूरोपियंस आ रहे हैं इनको भी एडमिनिस्टर करेंगे, ठीक है। तो लॉज की रिक्वायरमेंट फील हुई यहाँ पर, तो इसके लिए एक कमीशन बनाया गया known as law commission. Law commission का काम था कि जो भी एग्जिस्टिंग लॉज हैं जो स्कैटर्ड पड़े हुए हैं उसका एक डिफाइंड सोर्स तैयार किया जाए और उस सोर्स के बेसिस पर पूरी की पूरी इंडिया की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो की जाएगी। ब्रिटिश सब्जेक्ट्स और इंडियन सब्जेक्ट्स पर वो अप्लाई होंगे, ठीक है। तो कोडिफिकेशन करनी थी ऑफ एग्जिस्टिंग लॉज जो स्कैटर्ड पड़े हुए हैं। Consequently Indian penal code 1860 and code of civil and criminal procedure, ठीक है, सीआरपीसी जैसे है वो 1861 में बनकर तैयार हो गया, ठीक है। इफेक्ट में कब आए ये एक एमसीक्यू बनेगा, इसको मैं नेक्स्ट क्लास में करूंगा, तब तक आप एक बार सर्च करेंगे कि ये एनैक्ट कब हुए थे और एनफोर्स कब हुए थे, ये दो चीजें थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं, ठीक है। तो आईपीसी और सीआरपीसी ये इसी लॉ कमीशन की देन थी। अब जब लॉज इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट बन रहे हैं तो गवर्नर जनरल के काउंसिल में एक लॉ मेंबर का बिठाना भी जरूरी समझा गया। कॉन्सिक्वेंटली गवर्नर जनरल काउंसिल जहां पर तीन मेंबर्स होते थे प्लस एक गवर्नर जनरल, यहां पर माना गया कि एक और मेंबर को भेजा जाए, लेकिन ये फुल टाइम मेंबर नहीं होगा। ये तीन, चार से तीन इसलिए किया था ना कि गवर्नर जनरल को थोड़ा सा फ्रीडम मिले। तो कॉन्सिक्वेंटली जब वापस चार किए जा रहे हैं तो ये मेंबर जो है he was law member, right, but not the full time member. ये बाकियों की तरह ऐसे एक्ट नहीं करेगा, ठीक है। वो जब डिस्कशंस होती है ना तो उसमें इसकी इतनी वैल्यू नहीं होती थी फुल टाइम मेंबर, क्योंकि ये नहीं था, ठीक है। ये 1853 के एक्ट से ये फुल टाइम मेंबर बनेगा जब लेजिस्लेटिव और एडमिनिस्ट्रेटिव इन दोनों फंक्शंस को सेपरेट किया जाएगा। तो ये जो लॉ मेंबर ऐड हुआ था इसका काम प्योरली लेजिस्लेटिव वर्क का था, ठीक है। His work was fully legislative, कि कानून तैयार करना, ठीक है, और उनको कैसे एग्जीक्यूट करवाना है उसमें गवर्नर जनरल का साथ देना, इस पर्पस के लिए था। तो पहले ये लॉ मेंबर जो थे वो थे Lord Macaulay and he was also the head of law commissioner, ठीक है, president of law commission, right. ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये दो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स इसके बेसिस पे हुई। इसी के साथ इन्होंने ये अब समझा कि जो पब्लिक सर्विसेज हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो सर्वेंट्स हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, अब उसमें इंडियंस को भी रिक्रूट आप कर सकते हो। तो चार्टर एक्ट ऑफ 1833 ने साफ साफ ये कहा कि कोई भी आपने रिक्रूटमेंट करनी है तो किसी एक व्यक्ति को इस बेसिस पर बार नहीं किया जा सकता from being recruited as a servant of the company, ठीक है, On the basis of his religion और रेस, ठीक है। जस्ट बिकॉज कि वो इंडियन है तो ऐसा नहीं कि ईस्ट इंडिया कंपनी उसको हायर नहीं कर सकती, रिक्रूट नहीं कर सकती। तो अब इंडियंस के लिए भी एजुकेशन का सिस्टम खुला हुआ है and they can even get employment under East India Company in public services, ठीक है। पब्लिक सर्विसेज में वो भी अब आ सकते हैं। इसी के साथ जो कंपनी के सिविल सर्वेंट्स हैं, ठीक है, कंपनी के सिविल सर्वेंट्स के ट्रेनिंग के लिए एक कॉलेज का, कॉलेज की तैयारी की गई कि हेलीबेरी कॉलेज इंग्लैंड में था, तो वहाँ पर इन सिविल सर्वेंट्स को ट्रेन किया जाएगा। लेकिन इस पर्टिकुलर प्रोविजन में ना कि जहाँ पर इंडियंस को एजुकेट करके उनको एम्प्लॉय करना है और सिविल सर्वेंट्स को हेलीबेरी कॉलेज में जाकर ट्रेनिंग देनी है, इसको एग्जीक्यूट करने के लिए ना बड़े आधे मन से ये बनाया गया था ये प्रोविजन, और इसको एग्जीक्यूट करने में भी आधे मन से एग्जीक्यूशन हुई, ठीक है, बहुत ज़्यादा इस पर चेष्टा नहीं की गई, राइट। और स्लेवरी को भी इसमें अबॉलिश करने की बात की गई थी। इसने कहा था, इस एक्ट ने ना ध्यान से सुना, इस एक्ट ने कहा था कि गवर्नर जनरल को काम करना है टू अबॉलिश द स्लेवरी, ठीक है, लेकिन इमीडिएटली स्लेवरी अबॉलिश नहीं हुई थी, स्लेवरी एक दूसरे एक्ट से अबॉलिश हुई थी। This is called act 5 of 1843। Act 5 of 1843 से स्लेवरी अबॉलिश हुई थी इन इंडिया, ठीक है। ब्रिटिश पार्लियामेंट में इसी तरह से एक्ट के ना नंबर्स दिए जाते हैं, right. So it abolish slavery. I hope ये चीज आपको याद रहेगी, पोटेंशियल एमसीक्यू है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट यहां पर हुई, आपने देखा कि किस प्रकार से centralisation Pitt's India Act onwards start हो गई थी, ठीक है। इनफैक्ट रेगुलेटिंग एक्ट से काम शुरू हो गया था, पिट्स इंडिया एक्ट में फर्दर सेंट्रलाइजेशन होनी शुरू हो गई थी। यहां पर सेंट्रलाइजेशन एक तरीके से अपने पिनेकल पर पहुंच रही है। अब इधर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल इसको बना दिया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और जो गवर्नर जनरल की इन काउंसिल की जो पावर्स हैं ये बॉम्बे, मद्रास और ईस्ट इंडिया कंपनी की बाकी सारी टेरिटरीज के ऊपर ये अब अप्लाई होगा, ठीक है। तो अब पूरी तरह से पहले क्या था, वॉर एंड पीस के मुद्दों में, ठीक है, अब हर चीज में ये सुपरसीड करेंगे। तो basically governor general in council and governor general of India ये सुपीरियर है, ये चाहे तो मतलब ओवर रूल कर सकता है इन दो प्रेसिडेंसी के गवर्नर्स के भी डिसीजंस को, ठीक है। तो अल्टीमेट पावर यहां पर दे दी गई। This is the most important development. इस पे एमसीक्यू आता है कि कौन से चार्टर एक्ट से governor general of Bengal became governor general of India, ठीक है। एंड कमेंट्स में मुझे बताइए who was first such governor general, कौन सा ये पहला गवर्नर जनरल था जो जीजा ऑफ बंगाल से जीजा ऑफ इंडिया बन गया, ठीक है। ये कमेंट सेक्शन में आप आंसर बताएंगे मुझे, राइट। अब ये एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल तो हो गया, लेजिस्लेटिव सेंट्रलाइजेशन भी इन्होंने कर दी। कैसे की कि जो गवर्नर जनरल इन काउंसिल था इसको पावर दे दी कि आप कानून बना सकते हो, लेजिस्लेट कर सकते हो different laws, rules and regulations for entire British territory, right, जो इंडिया में मौजूद है। पहले क्या है कि मद्रास, बॉम्बे और दूसरी प्रेसिडेंसी अपने लेवल पर लेजिस्लेशंस कर सकते थे, लेकिन अब ये पावर गवर्नर जनरल के काउंसिल के पास है और उसमें भी लॉ मेंबर वो ये लेजिस्लेटिव वर्क करता था, ठीक है।
तो ये सारी चीजें चल रही हैं। क्वेश्चंस करते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर हम फोकस करेंगे पहले। Which one of the following provision was not made in Charter Act of 1833? बताइए क्या आंसर होगा इसका। स्टेटमेंट वन कह रही है कि trading activities of East India Company were to be abolished. ठीक है, ये तो था, ये तो दिया था कि जितनी जल्दी हो सके अपने ऑपरेशंस को वाइंड अप कर दीजिए। ठीक है, तो ये आंसर नहीं हो सकता। Designation of the supreme authority was to be changed as Governor General of India in council, ये भी था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की जगह गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन गया। All law making powers to be conferred on Governor General in council, ये भी ट्रू है, law making powers GG in council के पास आ गई। An Indian was to be appointed as law member in Governor General's council, no this is not true. ये आगे हम पढ़ेंगे जब काउंसिल्स एक्ट आएंगे, ठीक है, आगे जाके अभी काउंसिल्स एक्ट भी हम करेंगे, राइट, आफ्टर 1857 की जब कहानी शुरू होगी तो उसमें ये प्रोविजन आनी स्टार्ट हुई थी। इसमें अभी सिर्फ लॉ मेंबर की बात की गई है, वो इंडियन होगा ऐसा कहीं नहीं कहा। तो ये चार्टर एक्ट ऑफ 1833 का पार्ट नहीं है। आंसर क्या बन गया? Option D, D has become the correct answer. अगला क्वेश्चन करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, एजर्शन रीजन टाइप का क्वेश्चन है। असर्शन है कि Charter Act of 1833 was a reflection of liberal humanitarian attitude of British Parliament, और रीजन कह रहे हैं कि Charter Act of 1833 provided for abolishing slavery in India. Now see, जो चार्टर एक्ट ऑफ 1833 था उसको अगर आप ध्यान से उसका विश्लेषण करेंगे तो उसमें एक्चुअली कई प्रोविजंस थी जिसमें कि उनका लिबरल ह्यूमैनिटेरियन एटीट्यूड देखा जा सकता था। जैसे कि अबॉलिशन ऑफ स्लेवरी के लिए उन्होंने प्रोविजन रखी थी, इंडियंस की रिक्रूटमेंट इन पब्लिक सर्विसेज उसके लिए प्रोविजन रखी थी, राइट, और सिविल सर्वेंट्स की ट्रेनिंग के लिए हेलीबेरी में प्रोविजन रखवाई थी। तो लिबरल एटीट्यूड और लिबरलिज्म की बैकग्राउंड बैकग्राउंड में ही ये पर्टिकुलर चार्टर एक्ट बना था। तो लिबरल ह्यूमैनिटेरियन एटीट्यूड तो उसकी तो रिफ्लेक्शन ये है, बट क्या इस एक्ट ने स्लेवरी को अबॉलिश किया? जवाब है नहीं। स्लेवरी को अबॉलिश किया था एक्ट फाइव ने ऑफ 1843। तो ये गलत हो जाता है, असर्शन ट्रू है, तो हमारा आंसर क्या बन गया? ऑप्शन सी। ठीक है, C has become the correct answer. एक और क्वेश्चन करते हैं, which of the following acts under colonial administration in, in India created new constituency of Agra? तो इसका जवाब है दोस्तों option C, Charter Act of 1833। ठीक है, 1833 के चार्टर एक्ट से बेसिकली आगरा की न्यू कॉन्स्टिट्यूएंसी बनी थी। ठीक है, ये भी एक फैक्ट है, इसको याद कर लो, वो चार्ट में मैंने बना के रखा हुआ है, ठीक है, उसको पढ़ लेना, रिवाइज कर लेना, राइट। आगे बढ़ते हैं, अब चार्टर एक्ट ऑफ 1853 करना है। सो नाउ 1853 तक देखो अब क्या हो रहा है। 1853 तक ऐसा हो रहा है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के कमर्शियल ऑपरेशंस की जो मोनोपोली थी वो लगभग खत्म है, और बहुत से ब्रिटिश मर्चेंट्स हैं जो ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है, और जो पॉलिटिकल कंट्रोल है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट चाहती है कि एक कंपनी को क्यों ही दे। तो यहाँ पर ना अब ब्रिटिश पार्लियामेंट का पूरा मन बन चुका है कि वो कंपनी को ना पावर्स उसकी छीन ले, लेकिन वो लेनी ऐसे है जहां पर उसको जस्टिफाई किया जा सके। ठीक है, तो बेसिकली जब 1857 ये पूरी कहानी ना कर्मा थ्योरी कहते हैं ना कि कर्मा हिट्स बैक, तो जिस प्रकार से ईस्ट इंडिया कंपनी के कई गवर्नर जनरल्स ने मैल एडमिनिस्ट्रेशन या मिस गवर्नेंस के प्रिटेक्स्ट में कई इंडियन राज रजवाड़ों को, कई भारतीय राज रजवाड़ों को एनेक्स किया था। अब वही चीज़ इनके साथ भी होगी 1857 के टाइम पे, लेकिन उससे पहले एक भूमिका, एक ग्राउंड वर्क ले कर दिया गया है और चार्टर एक्ट ऑफ 1853, ठीक है, इसमें बेसिकली और रेगुलेशन की जा रही है ईस्ट इंडिया कंपनी की गवर्नेंस पे, ठीक है। बेसिकली रॉ ढांचा तैयार किया जा रहा है कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी हट जाएगी और ब्रिटिश क्राउन का रूल होगा तो एक बेसिक जो फ्रेमवर्क है ना वो लगभग ऐसा ही रहेगा, ठीक है। तो लेट अस सी कि इसकी क्या प्रोविजन है इन डिटेल, थोड़ा डिटेल में समझेंगे। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन थी कि जहां पर चार्टर एक्ट्स यूजुअली कंपनी की मोनोपोली को या कंपनी की आ, उसकी प्रेजेंस को 20-20 साल के लिए एक्सटेंड करते रहते थे, राइट। तो एक तो मोनोपोली तो पहले ही खत्म हो गई थी, साथ ही साथ इधर इन्होंने ना ब्रिटिश पार्लियामेंट ने लिख दिया कि जो इंडियन टेरिटरीज हैं they will remain in trust for the crown, ठीक है, कि क्राउन ने कंपनी के ऊपर भरोसा रख के ईस्ट इंडिया कंपनी के वाले किए हुए हैं, ये तब तक ही रहेगा जब तक कि पार्लियामेंट डायरेक्ट नहीं करती। इसका मतलब ये है, इस एक्ट ने साफ साफ ये कह दिया कि अब ऐसा नहीं है कि ईस्ट इंडिया कंपनी यहीं पर रहेगी। जब पार्लियामेंट ने कह दिया कि वाइंड अप करो तब ईस्ट इंडिया कंपनी को सारा कुछ हैंड ओवर करना पड़ेगा अपना कंट्रोल टू द क्राउन, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, राइट। क्राउन कभी भी टेक ओवर कर सकता था, it was just a matter of time now. इसी के साथ गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव फंक्शंस, ठीक है, ये दो अलग अलग चीजें हैं। फॉर एग्जांपल जो इंडिया में हमारे प्रधानमंत्री और उनका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है, ये एग्जीक्यूटिव है, ठीक है, इन ये सरकार चलाते हैं, राइट। और जो हमारी पार्लियामेंट है वो लेजिस्लेटिव बॉडी है, वो कानून बनाती है, राइट। तो जो बिल्स और एक्ट्स बनते हैं वो पार्लियामेंट में बनते हैं, उसमें सभी रिप्रेजेंटेटिव्स हमारे लोग, हम लोगों के जो हैं वो चर्चा करके बिल को पारित करते हैं या उसको खारिज करते हैं। पारित हो जाता है तो उस बिल की फर्दर एग्जीक्यूशन वो कौन करता है? सरकार, यानी उस बिल को एग्जीक्यूट वो सरकार करती है, ठीक है। अब यहां पर गवर्नर जनरल के अभी पीछे 1833 के एक्ट तक आपने देखा कि वो लेजिस्लेटिव फंक्शंस भी परफॉर्म कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस भी परफॉर्म कर रहा है। वर्कलोड बढ़ता जा रहा है तो इन्होंने कहा कि चलो वर्कलोड डिवाइड करते हैं, तो ये सेपरेट कर दिया एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव फंक्शंस को। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि किस एक्ट ने गवर्नर जनरल के लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को सेपरेट किया, तो वो है 1853 का एक्ट, ठीक है। तो इसके लिए लेजिस्लेटिव वर्क के लिए एडिशनल मेंबर्स को इंक्लूड कर दिया गया और लॉ मेंबर भाई बहुत परेशान हो गया था, कहा कि यार सारा का सारा लेजिस्लेटिव वर्क हम मुझसे करवाते जा रहे हो, तो इन्होंने कहा कि ठीक है तो भाई फुल मेंबर बन जा, गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अब आप फुल मेंबर हो, ठीक है, सलाह वगैरह देंगे आप, जैसे बाकी मेंबर्स हैं आप भी उसी तरह की पावर्स रखते हैं, प्रिविलेज रखते हैं, और जो एडिशनल मेंबर्स हैं, ठीक है, वो हम लेजिस्लेटिव वर्क के लिए लेजिस्लेटिव काउंसिल में ऐड करेंगे। अब ये एडिशनल मेंबर्स कौन होंगे? एक तो होंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ कैलकाटा के चीफ जस्टिस, एक होंगे इसी कोर्ट के एक जूनियर जज, ठीक है, पुइन जज, P U I S N E, ये क्या होता है, इसका मतलब होता है सबॉर्डिनेट, ठीक है, lower in rank, chief justice के जो लोअर इन रैंक वाला जज होता है वो यहाँ पर एक मेंबर बनेगा। और इसी के साथ साथ चार मेंबर्स और होंगे। ये चार मेंबर्स कौन होंगे? Bengal, Madras, Bombay and North West Frontier Province के रिप्रेजेंटेटिव्स। ठीक है, ये लेजिस्लेटिव काउंसिल में बैठेंगे, राइट। और ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे they are suppose to be civil servants of East India Company having a tenure of at least ten years. कम से कम दस साल से वो सिविल सर्वेंट होने चाहिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, राइट, तभी वो एलिजिबल हैं to become the member of legislative council. ठीक है, तो इन चार प्रेसिडेंसीज के representatives they will also be part of legislative council. तो ये छह मेंबर का एक काउंसिल तैयार हो गया। और गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में चार मेंबर्स हैं और एक गवर्नर जनरल है। ठीक है, तो ये प्रोसेस है यहां पर। अब लेजिस्लेटिव काउंसिल तैयार हो गया। अब ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल था ना, it used to act like in a very parliamentary fashion. ठीक है, पार्लियामेंट की तरह ही काम करता था, राइट। अब ऐसा कहा जाता है कि यहां पर ना जब charter act 1853 का ड्राफ्ट हो रहा था तो इसका ड्राफ्ट बनाने में सर चार्ल्स वुड की एक बहुत अहम भूमिका थी। और जब इसका ड्राफ्ट तैयार हो रहा था और जब चार्ल्स वुड ये एक्ट बना रहे थे, इन्होंने कभी ये इंटेंशन नहीं रखी कि इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशनल पार्लियामेंट का एक फाउंडेशन हम तैयार करें। ठीक है, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशन की एक फाउंडेशन हम तैयार करें, ऐसा इन्होंने बिल्कुल नहीं सोचा था। But to his surprise and to everyone surprise, ठीक है, इसमें क्या हो रहा है कि एक क्लियर कट डिस्टिंक्शन मिली और ये लेजिस्लेटिव बॉडीज पार्लियामेंट की तरह एक्ट करना स्टार्ट कर जाते हैं। ठीक है, इंडियंस की कोई एसोसिएशन नहीं थी फिलहाल इन लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के साथ, ठीक है, इंडियन मेंबर्स अभी नहीं है, ये आगे जाकर आएंगे। एंड uh, इसमें फर्दर क्या है कि पार्लियामेंट की तरह एक्ट कर रहे हैं तो ये क्या करते थे कि ये सरकार से यानी कि गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव काउंसिल से सवाल पूछ लेते थे कि अगर कुछ गड़बड़ चल रही है, उनकी कोई पॉलिसी होती थी तो उस पे उस पे चर्चा की जाती थी और अगर उसमें कुछ लैप्स हैं तो वो हाईलाइट किए जाते थे। एग्जीक्यूटिव काउंसिल को क्रिटिसाइज भी करते थे अगर कहीं पे उन्होंने लैप्स किया है या कोई मान लो कुछ बजट था वो नहीं पास हुआ या आ, सही से काम नहीं कर रहे तो उसके ऊपर क्रिटिसिज्म भी मिलता था। बिल्स जो थे वो सेलेक्ट कमिटीज को भी दे दिए जाते थे और लेजिस्लेटिव बिजनेस जो है ये पब्लिक में होता था, यानी कि जो भी अंदर चर्चा हो रही है ये फिर न्यूज़पेपर्स में छप छपते थे। तब टीवी वगैरह तो इतने थे नहीं, न्यूज़पेपर्स में इनको छाप दिया जाता था, राइट। लेकिन इस सब के बावजूद अल्टीमेटली बिल्स के ऊपर अथॉरिटी, उसमें जो वीटो पावर है वो लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पास होती थी। ठीक है, आज देखो अगर पार्लियामेंट किसी बिल को रिजेक्ट कर दे, ठीक है, फिर हमारी सरकार उस बिल को जबरदस्ती पास नहीं कर सकती, ऑल्दो ऑर्डिनेंस की पावर है बट जबरदस्ती पास नहीं किया जा सकता, वो एक्ट नहीं बन सकता। लेकिन यहां पर एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पास ये पावर थी कि अगर कोई बिल मान लो लेजिस्लेटिव काउंसिल ने रिजेक्ट भी कर दिया तब भी वो उसको वीटो कर सकते थे, ठीक है। यहाँ लेजिस्लेटिव काउंसिल ने कोई बिल पास किया, ठीक है, वीटो का मतलब है लेजिस्लेटिव काउंसिल ने कोई बिल पास किया और एग्जीक्यूटिव काउंसिल को लगा कि ये बिल हमारी फंक्शनिंग में अड़ंगी डाल सकता है, तो उन्होंने उसको वीटो कर दिया, ठीक है। इसी के साथ साथ जब ये सारी ऑर्गेनाइजेशन चल रही है तो कहा गया कि क्योंकि कमर्शियल ऑपरेशन तो अब ना बराबर ही रह गए हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के, तो इनके कमर्शियल ऑपरेशंस को कंट्रोल करने वाले जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे, फिर इनका क्या काम? तो ये 24 हुआ करते थे, कल के लेक्चर में हमने देखा, ठीक है, पिछले लेक्चर में आपने देखा है कि ये 24 हुआ करते थे, इनको घटाकर 18 कर दिया गया और इन 18 में से जो 6 थे वो डायरेक्टली अब क्राउन द्वारा अपॉइंट होंगे, यानी कि कोर्ट ऑफ प्रोपराइटर्स इन 18 के 18 को इलेक्ट नहीं करेंगे, इनमें से 6 जो हैं वो क्राउन अपॉइंट कर रहे हैं, राइट। तो बेसिकली कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के ऊपर भी ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश क्राउन का कहीं ना कहीं कंट्रोल को बढ़ाया जा रहा है। इसी के साथ साथ कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि एक बहुत ही सॉर्ट आफ्टर जॉब हुआ करती थी, एक पोजीशन हुआ करती थी, क्योंकि इसकी वजह से नेपोटिज्म को बढ़ावा मिलता था, अपने सगे संबंधियों को वो भारत में नौकरियां दे देते थे। अब अंग्रेजों ने, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने फैसला किया कि इस चीज को हम खत्म करेंगे, ठीक है। उन्होंने कहा कि जो भी ऐसी जॉब्स हैं और जो सिविल सर्विसेज हैं वो ओपन कॉम्पिटिटिव एग्जाम के थ्रू होगी, यानी कि अब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स अपनी मर्जी से अपने कंपनी के सर्वेंट्स को अपॉइंट नहीं कर सकते। जो भी सर्वेंट जिसने बनना है, जिसने भी एक पोजीशन को फिल करना है, उसके लिए एग्जामिनेशन होगा और जो बेस्ट कैंडिडेट होगा उसका चुनाव किया जाएगा, ठीक है। तो किसी भी तरह की डिस्क्रिमिनेशन, नेपोटिज्म की स्कोप ही नहीं रह गया। तो ये जो पावर थी इनकी of patronage and power of appointment, इसको खत्म कर दिया गया, राइट। और लॉर्ड मैकॉले द्वारा एक कमेटी को बनाया गया 1854 में, जिससे कि इस स्कीम को एनफोर्स किया जा सके, राइट। तो ये भी एक अच्छा स्टेप था। रिफॉर्म किया जा रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी की जो बेकार गवर्नेंस यहाँ पर चल रही थी उसको रिफॉर्म किया जा रहा है, पर पर्टिकुलरली अभी इसका फायदा जो है अंग्रेज अपने लिए ज्यादा लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि इंडियंस के लिए ये थ्रो ओपन कर दिया गया सब कुछ, राइट। इसी के साथ साथ कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की ये पावर अगर ले ली गई, उनको एक दूसरी पावर दी, ठीक है। पावर क्या दी, ये कहीं ना कहीं कमर्शियल पावर ना होकर थोड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर है, राइट। इसमें इनको कहा गया कि अगर आपने कोई न्यू प्रेसिडेंसी बनानी है या फिर आपने एग्जिस्टिंग प्रेसिडेंसी के बॉर्डर्स को ऑल्टर करना है, ठीक है, जिससे आपको लगता है कि आप एडमिनिस्ट्रेशन ठीक कर सकते हैं, तो ये पावर है। कॉन्सिक्वेंटली आप जानते हैं कि पंजाब वॉर्स हुई थी, तो इस पावर का इस्तेमाल करते हुए separate lieutenant governorship of Punjab इसको बनाया गया था, ठीक है। Separate lieutenant governorship of Punjab को इसी पावर का इस्तेमाल करके इन्होंने बनाया। अब यहां पर इस एक्ट की एक सिग्निफिकेंस है और उसका क्रिटिकल एनालिसिस जरूरी है, जो आपको मेंस के किसी क्वेश्चन में हेल्प कर सकता है, ठीक है। सवाल यहां पर यह बनता है कि क्या 1853 का जो हमारा चार्टर एक्ट है, is it a beginning of constitution parliament in India, ठीक है। तो जैसा मैंने बताया कि चार्ल्स वुड ने जब ड्राफ्ट किया था और ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियंस जो बाकी इन्वॉल्व थे, उन्होंने सोचा नहीं था कि ये कॉन्स्टिट्यूशन पार्लियामेंट की स्टार्टिंग होगी, ठीक है, उनका कभी ये इंटेंट नहीं था। लेकिन जब ये नए लेजिस्लेटिव काउंसिल बने, इसके जो मेंबर थे इन्होंने एक इंडिपेंडेंट स्पिरिट के साथ काम करना शुरू किया फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, ठीक है। ये अपने एग्जीक्यूटिव काउंसिल को क्वेश्चन कर लेते थे, क्रिटिसाइज करते थे, जवाब मांगते थे, और उसी वजह से इंडिया के अंदर ये एक Anglo Indian house of Commons बन गया, ठीक है। एंग्लो इंडियंस मतलब जो अंग्रेज हैं इंडिया में आके बस गए हैं, अब इसको अपना घर मान रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर अगर कुछ गड़बड़ हो रही है इन्हीं की सरकार से तो फिर क्वेश्चन किया जा रहा है, ठीक है, मुद्दे रेज किए जा रहे हैं। लेकिन इसमें पर्टिकुलर जो इंटरेस्ट सर्व हो रहा है वो किसका हो रहा है, ब्रिटिश का ही हो रहा है। और सबसे जो नेगेटिव कॉनोटेशन या नेगेटिव आउटकम है वो है कि इंडियंस को अभी तक इसमें एसोसिएट किया ही नहीं गया, राइट। तो यहां पर चार्ल्स वुड ने ना स्पेशली एक्सप्लेनेशन दी थी कि अगर ऐसा हो रहा है, मेरा कोई इंटेंट नहीं था, उसे बोलना पड़ा था ये, लेकिन चाहे कोई भी कोई स्टेटमेंट देता रहे, जो उसका इंपैक्ट था वो यही था कि ये कॉन्स्टिट्यूशन पार्लियामेंट की शुरुआत थी। जो हमारे एजुकेटेड इंडियंस थे वो भी इस प्रोसेस को देख रहे थे, and that is why they wanted कि हमें ज्यादा रिप्रेजेंटेशन इन काउंसिल में मिली, राइट। कांग्रेस के बनने के बाद जो प्राइमरी डिमांड शुरू हो गई ना, वो यही हुआ करती थी कि रिप्रेजेंटेशन हमें ज्यादा मिले ताकि सरकार, ब्रिटिश सरकार को हम भी क्रिटिसाइज कर सकें और इंडियंस के इंटरेस्ट को प्रमोट करवा सकें, ठीक है। सो ये सारी चीजें यहाँ पर चल रही हैं। अब यहाँ पर ना सोशियोलॉजी स्टूडेंट्स को ना एक छोटा सा मैं एग्जाम्पल देना चाहता हूं दैट, uh, आप ना एक ये चीज पढ़ते हो, लेटेंट एंड मैनिफेस्ट फंक्शंस, ठीक है। मुझे कमेंट में बताना कि ये आप किस टॉपिक में पढ़ते हो, ठीक है। ये सोशियोलॉजी स्टूडेंट्स के लिए ही है, लेटेंट एंड मैनिफेस्ट फंक्शन। तो मैनिफेस्ट फंक्शन होता है जो हमें नजर आता है कि हमने कोई काम किया, वो प्रत्यक्ष रूप से जो ऑब्जेक्टिव था, जो इंटेंशन था, वही इंटेंशन हमें नजर भी आ रहा है। कि जैसे मान लो एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाना था, ठीक है, तो वो बन गया, उसमें मेंबर्स नजर आ रहे हैं, this is what, this is manifest function. Latent function है अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंस। अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंस क्या था? That it turned into an Anglo Indian house of commons, it laid the foundation of constitutional parliament in India, ठीक है। तो जो सोशियोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं और जिन्होंने यहां तक अपना सिलेबस कवर कर लिया है, तो उनको ये मजा जरूर आया होगा इस चीज को पढ़कर समझकर, ठीक है। हैविंग सेड that, चलिए क्वेश्चंस करते हैं, राइट। सो 2006 में एक क्वेश्चन आया था, स्टेटमेंट्स दी गई हैं यहाँ पर तीन, करेक्ट आइडेंटिफाई करनी है। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि चार्टर एक्ट ऑफ 1853 इसने ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली को अबॉलिश कर दिया। क्या ये ट्रू है कि फॉल्स है? This is false. 1833 के चार्टर एक्ट ने प्रॉपरली चाय और चाइना दोनों के ट्रेड को खत्म कर दिया और मोनोपोली पूरी तरह से खत्म हो गई, और इस सबकी शुरुआत 1813 से ही हो गई थी, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है कि under the government of India act 1858 British parliament abolished East India Company all together and undertook the responsibility of ruling India directly. तो आंसर क्या बनेगा? फर्स्ट गलत है एंड सेकंड ट्रू है, तो बी हमारा करेक्ट आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन करते हैं, असर्शन रीजन का है। Conceivers of charter act of 1853 They aimed to introduce a system of constitutional parliament in India. Conceivers of Charter Act of 1853 aimed to introduce a system of constitutional parliament in India with separation. Reason क्या बता रहे हैं? Separation of legislative and executive council of Governor General. Under this Charter Act, the actions of executive council were put under a check of legislative council. ये ट्रू होगा कि फॉल्स होगा? दोस्तों ये है डिफिकल्ट क्वेश्चन। जो UPSC ने अपना लेवल अप बना दिया है वहां पर वो प्रीलिम्स में भी ऑब्जेक्टिव एमसीक्यूज को डेप्थ में पूछ रहे हैं। अब डेप्थ वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जब हमने अपने बेसिक्स को पढ़ना है फ्रॉम द बेसिक बुक्स, या फिर अपने क्लासेस में भी आप लगाते हैं, जो भी पढ़ाई करते हैं उसमें डेप्थ में जाना जरूरी है। तो हम यहाँ डेप्थ में गए, इसलिए हमें पता है कि कंसीवर्स जो थे इस चार्टर एक्ट के, उनका कोई इंटेंशन नहीं था भाई कि पार्लियामेंट्री सिस्टम को स्टार्ट करें, कॉन्स्टिट्यूशनल पार्लियामेंट की फाउंडेशन ले करें। तो एजर्शन हमारी फॉल्स हो गई, रीजन ट्रू हो गया, आंसर ऑप्शन डी बन गया। I hope you are able to appreciate this particular question. ठीक है, तो ऐसी डेप्थ अगर आपने अपने सभी सब्जेक्ट्स में बना के रखनी है तो P2I बैच को जरूर ज्वाइन करना। StudyIQ ने बहुत मेहनत से उस बैच के ऊपर काम किया है एंड वहां पर हमारी 100%, ठीक है, देखो सिलेक्शन का परसेंटेज आपको पता है कि प्रोबेबिलिटी 1% के आसपास ही है, but team StudyIQ believes कि even a 1% possibility should mean 100% effort, right. So use the code CS live for the discount और P2I बैच में एनरोल करके आप फुल फ्लेज अपनी तैयारी जरूर करना। ठीक है, पूरी तैयारी के लिए वो बैच काफी आपके काम आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। With reference to constitutional developments under colonial rule in India, consider the following statements. Charter Act 1853 के कॉन्टेक्स्ट में करेक्ट आइडेंटिफाई करनी है। पहली स्टेटमेंट कह रही कि it was legislated with an aim to introduce constitutional parliament in British India but without the association of Indians. ये फॉल्स है। ठीक है, it was legislated with an aim, aim था ही नहीं ऐसा। It separated legislative and executive functions of Governor General's Council, ये ट्रू है। Number of directors in court of director was reduced, yes, 18 हो गए थे, इन 18 में से भी 6 क्राउन द्वारा अपॉइंट होते थे। ठीक है, तो सेकंड और थर्ड करेक्ट है, आंसर क्या बन गया, ऑप्शन बी। ठीक है, तो that's it for this particular lecture. अगले लेक्चर के लिए कंटेंट तैयार हो रहा है, बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूंगा, राइट। एंड uh, ये पीडीएफ्स अगर आपको चाहिए तो सी एस लाइव ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। कहाँ पे मिलेगा सी एस लाइव ग्रुप वो भी देख लो। ठीक है, तो टेलीग्राम पर आप जाओगे तो टेलीग्राम पे आपको C S L I V E and G R O U P ये सर्च करना है। तो here we have C S live group, तो दिस इज आवर ग्रुप. ठीक है, तो इसमें आपको कई सारी इंफॉर्मेशन, कई स्निपेट्स, कई इन्फोग्राफ्स, वो सब भी मैं टाइम टू टाइम देता रहता हूँ। और कई सारे आप लोगों की क्वेरीज जो आती हैं उसका बहुत लोगों की सेम क्वेरी होती है। तो मैंने क्या प्रोसेस फॉलो किया कि मैं ना कुछ 59 सेकंड्स की ना एक शॉर्ट वीडियो उस क्वेरी को एड्रेस करने के लिए इस चैनल पे शेयर कर देता हूँ। तो आपको अपने एग्जाम से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स भी यहाँ पर पता लग जाती है। So make the best use of this channel and again to enrol in the courses the code जिससे कि आपको डिस्काउंट मिल सकता है और जो कोड आपको यूज करना चाहिए that is C S live. Having said that, wish you all the best friends. ईश्वर आपको भरपूर कामयाबी दें। जल्दी मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।